Gmail ID delete कैसे करें या फिर कह सकते हो गूगल आईडी डिलीट कैसे करें। हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल से आप जो है अपनी जीमेल आईडी को डिलीट करना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। आपके पास चाहे कोई सा भी जीमेल आईडी हो या फिर कोई सा भी बनाया हुआ गूगल आईडी हो और आपके पास चाहे कोई सा भी मोबाइल हो, जिस अपने मोबाइल से जो है उस जीमेल आईडी को, उस गूगल आईडी को जो आपने डिलीट करना चाहते हो हमेशा हमेशा के लिए, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना, अंत तक देखते रहना। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी वीडियो को शुरू कर देते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको अपनी जीमेल आईडी जो गूगल आईडी को डिलीट करने के लिए फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना होगा, जस्ट इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना है। सबसे पहले आपको अपनी जीमेल आईडी को डिलीट करने के लिए अपने मोबाइल की जो सेटिंग्स जो है इसको ओपन करना है। अब फ्रेंड्स सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है जो कि हर मोबाइल में होता है गूगल के नाम से एक ऑप्शन। तो यहाँ पे देख सकते हो ये वाला ऑप्शन जो है गूगल का, इस ऑप्शन पर आपको टैप करना है, क्लिक करना है। अब जैसे ही यहाँ पे इस पर क्लिक करोगे तो फ्रेंड्स आपके सामने इस तरीके से एक छोटा सा यहाँ पे लोडिंग होके इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब फ्रेंड्स आपको जो भी जीमेल आईडी, जो भी गूगल आईडी डिलीट करना है, सिंपल इस ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर करके अपनी जीमेल आईडी को जो है सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे मैनेज your Google account का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पे जस्ट क्या करना होगा कि आप सभी को अभी यहाँ पे आपको जो है थोड़ा सा यहाँ से स्क्रॉल साइड करना है और आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे डाटा प्राइवेसी। तो सिंपली आपको क्या करना होगा, जो आपका फ्रेंड्स यहाँ पे डाटा प्राइवेसी का जो ऑप्शन जो है, अब इस पे आपको टैप करके सबसे नीचे चले जाना है। अब सबसे नीचे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपके मोबाइल के ऊपर, जो कि होगा डिलीट your Google account. तो सिंपली फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से एक इंटरफेस आएगा कि use your passkey to confirm that really you, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट आपको यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। अब फ्रेंड्स जैसे ही कंटिन्यू कर दोगे तो आपको अपना मोबाइल का लॉक पूछेगा। अगर आप अपना मोबाइल का लॉक फेस लॉक रखे हो या फिर फिंगरप्रिंट लॉक रखे हो या फिर पैटर्न या फिर पासवर्ड रखे हो, सिंपली आपको अपना मोबाइल लॉक दे देना चाहिए। अब देने के बाद इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर एक लोडिंग हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा डिलीट your Google account का ऑप्शंस। तो सिंपली आपको यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखो जितना भी आपका जो है अपने गूगल आईडी को बनाए थे, जो जीमेल आईडी बनाए हो, उसमें जितना भी सोशल मीडियाज़ और जितना भी सर्विस आपने यहाँ पे लिंक करके रखा था, सारा कुछ यहाँ पे डिटेल आ जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे फ्रेंड्स आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा दो कॉलम, तो इसको यहाँ पे दोनों को भी इस तरीके से टिक कर लेना है आपको नीचे की तरफ। अब दोनों को यहाँ पे टिक करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप क्या करना होगा, आपको सिंपली आपको अपनी जीमेल आईडी जो है डिलीट करनी है। तो सिंपली आपको यहाँ पे नीचे डिलीट का आइकॉन मिलेगा, अब इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
यहाँ पे आप जैसे ही यहाँ पे नीचे की तरफ क्लिक कर दोगे तो देखो आपके सामने आपने जो अपनी जीमेल आईडी, जो गूगल आईडी आपने बनाई थी, ये हमेशा हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी। लेकिन आप इसको जो है रिकवर करना चाहते हो तो फिर आपको रिकवर करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन आप इसको जो है अभी यहाँ पे आप जैसे ही डिलीट कर देते हो तो फिर इसको लॉगिन मत करना, फिर आपका जीमेल आईडी वापस आ सकता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप अपनी जीमेल आईडी, जो गूगल आईडी जो है हमेशा हमेशा के लिए इसको डिलीट कर सकते हो इस तरीके से अपने मोबाइल से। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। तो चलिए गाइस मिलते हैं नई वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक के साथ।